ओके, नेक्स्ट टॉपिक देखिए हमारा Cyclotron. तो Cyclotron सबसे पहले क्या होता है वो देख लेते हैं। Cyclotron ऐसी डिवाइस है जिससे हाई वोल्टेज का यूज किए बिना ही हम आयनों को हाई वेलोसिटी तक एक्सेलरेट कर सकते हैं। ओके, तो इसके लिए इन्होंने सिंक्रोनस एक्सेलरेशन की एक ऐसी डिवाइस बनाई जिसमें बहुत इंटेंस मैग्नेटिक फील्ड द्वारा आयनों को स्पाइरल पाथ में घुमा घुमा कर, एक ही गैप में बार बार घुमाकर वहीं पर त्वरित किया और आयनों की ऊर्जा में वृद्धि हुई। ये कैसे किया डिटेल में हम अभी पढ़ेंगे, लेकिन ये पिछले बार वाले से कैसे ठीक है। पिछले बार वाले में लीनियर था इसलिए उसकी लंबाई में तीन तीन किलोमीटर तक उसका जो स्ट्रक्चर था वो चला गया। इसमें क्या होगा, एक ही साइकिल होगा, उसी साइकिल में वो जो आयन है वो पहली बार घूमेगा उसकी एनर्जी बढ़ जाएगी, दूसरी बार जब घूमेगा तो फिर एनर्जी बढ़ जाएगी, तीसरी बार तो वो एक ही गैप में इस बार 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 घूमेगा। जबकि इससे पहले लीनियर एक्सेलरेटर में क्या हो रहा था, पहला गैप आ रहा था उसकी कुछ दूरी पर दूसरा गैप आ रहा था। इस बार यहाँ पे हमें गैप अलग अलग नहीं बनाने, एक ही गैप में आयन बार बार घूमेगा। तो इसका डिस्क्रिप्शन देखते हैं सबसे पहले, सॉरी इसका कंस्ट्रक्शन देखते हैं, कंस्ट्रक्शन कैसे होते हैं। Cyclotron में दो बिल्कुल खोखले चपटे से होते हैं, मतलब फ्लैट सरफेस्ड होते हैं, और वैसे सिलेंड्रिकल मेटलिक कंटेनर होते हैं जिन्हें हम D1 D2 नाम बोलते हैं और इन्हें डीज कहते हैं। इन्हें डीज इसलिए कहते हैं क्योंकि उनका आकार जो होता है वो डी के शेप का होता है। तो मैं दिखा देती हूँ कौन से डी हैं। तो यहाँ पर देखिए ये वाले डायग्राम में ये एक जो डी है वो बना हुआ दिख रहा होगा आपको। देखो D1 जो है वो यहाँ पर डी दिख रहा होगा, ये मैं ब्लू कलर से कर रही हूँ, ये एक डी है हमारा D1 और इसी तरह का इधर होगा D2। लेकिन ये है बेलनाकार, यानी कि बनाया हुआ इस पिक्चर में आपको 2D, इसका 2D figure दिख रहा है। थ्री डायमेंशन में इसको इमेजिन करोगे तो ये मतलब दोनों को मिला के बेसिकली एक सिलेंडर था, उस सिलेंडर को बीच में से आधा काट दिया और दोनों पार्ट को अलग अलग कर दिया, तो दोनों आपके पास डी, उनका क्रॉस सेक्शन देखोगे तो कैसा दिखेगा, डी दिखेगा। जैसे बेलन का क्रॉस सेक्शन कैसा दिखता है, सर्कल का दिखता है, और सर्कल को आधा काटते हैं तो दो डी शेप के आकार हमें दिखाई देते हैं। तो वैसे डी वन डी टू होते हैं। और ये किसके बने हुए होते हैं, ये हाई कंडक्टिव वाले शुद्ध तांबे के बने हुए होते हैं, ठीक है। अब इन डीज को हम एक हाईली वैक्यूम चैम्बर सी में रखते हैं। सी में इस प्रकार रखते हैं कि इनके जो डायामीटर वाले किनारे हैं ये एक दूसरे के समांतर तो रहे लेकिन थोड़ी दूरी पर हो। तो देख लेते हैं, ये देख लीजिए, इनको हमने पहले वैक्यूम चैम्बर सी में रखा, तो ये हमारा वैक्यूम चैम्बर सी है, इसके अंदर हमने रख दिया। और इनको हमने किस तरह से रखा है कि इनके डायामीटर जो है वो एक दूसरे के पैरेलल हो लेकिन कुछ दूरी पर हो, तो यहाँ दोनों की आपस में बीच में दूरी भी है, ठीक है।
अब हम क्या करेंगे, एक हाई एनर्जी, कितना फ्रीक्वेंसी वाला, ten raise to power six से twenty into ten raise to power, मतलब ten into ten raise to power six से twenty into ten raise to power six hertz radio frequency की AC voltage, AC voltage ten से टेन किलो वोल्ट वाली इन दोनों डी वन डी टू के बीच में लगाएँगे, जिससे डी वन डी टू के बीच में जो गैप आया है उस गैप में इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो जाएगी। देखो डी वन डी टू दोनों मेटल के बने हुए हैं और अगर एसी सोर्स हमें लगाना है तो हमें डी वन डी टू पे अप्लाई करना है। तो यहाँ पर देख लीजिए ये जो है डी वन, ये डी वन है, तो डी वन का यहाँ से पॉजिटिव पार्ट से कनेक्ट कर दिया एसी सोर्स का, और ये यहाँ पर देखो ये, ये है, ये एसी सोर्स के नेगेटिव पार्ट से कनेक्ट कर देंगे। तो पॉजिटिव और नेगेटिव के बीच में ये जो गैप है, यहाँ पर गैप में क्या होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो जाएगी, और वो इलेक्ट्रिक फील्ड कैसी होगी, प्रत्यावर्ती होगी, एसी नेचर की होगी, तो उसकी ओमेगा, उसकी एंगुलर फ्रिक्वेंसी होगी, ठीक है। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, T by two time, T by two को हम पाई बाई ओमेगा भी लिख सकते हैं, क्योंकि हम जानते हैं टी कितना होता है, टू पाई अपॉन ओमेगा होता है। तो टी बाई टू टाइम बाद दोनों डी की वोल्टता जो है वो ऑल्टरनेटिवली पॉजिटिव नेगेटिव होती रहती है, यानी टी बाई टू टाइम बाद हमें पता है क्योंकि एसी सिग्नल कैसा होता है, ऐसा होता है, ठीक है, तो यहाँ टी बाई टू होता है, तो ये पॉजिटिव रहेगा और ये नेगेटिव रहेगा। तो टी बाई टू टाइम के बाद में सपोज करो शुरुआती आधे सर्कल में डी वन पॉजिटिव है, डी टू नेगेटिव है, तो नेक्स्ट हाफ साइकिल में डी वन पॉजिटिव हो जाएगा और डी टू नेगेटिव हो जाएगा, या जैसे भी ऑल्टरनेटिव हो जाएगा, ठीक है। अब इस पूरी अवस्था को हम क्या करेंगे, बहुत पावरफुल मैग्नेट्स के बीच में इस तरह से रखेंगे कि जो मैग्नेटिक फील्ड है वो उसके सर्कुलर सरफेस के परपेंडिकुलर हो, यानी ये जो डी इस तरह से है, इसका जो सर्कुलर ये पार्ट है ये इसके बिल्कुल परपेंडिकुलर मैग्नेटिक फील्ड लगे, बिल्कुल ये इसका सर, मतलब मैंने तो ये टू डी में बनाया है, जैसे ये इस सरफेस में बना हुआ है तो ये इसके प्लेन के परपेंडिकुलर मैग्नेटिक फील्ड है यहाँ पे। अब जिस धनायन की ऊर्जा में वृद्धि करनी होती है उसको डी वन डी टू के बीच के गैप के बिल्कुल सेंटर पे रखते हैं। बिल्कुल सेंटर पे कहाँ रखा है, जहाँ पर ब्लैक डॉट बनाया हुआ है, जिसको मैं रेड कर देती हूँ। ये रेड कलर का जो डॉट है यहाँ पे हमने हमारा आयन रखा, ठीक है। अब आगे क्या होगा, ये तो हमने देख लिया इसका कंस्ट्रक्शन, ठीक है, डायग्राम ये अपन ने अभी देख ही लिया था। अब इसका थ्योरी एंड वर्किंग देखते हैं। थ्योरी एंड वर्किंग में यहाँ देखो, मान लो जब आयन सोर्स एस से, आयन सोर्स कहाँ रखा है, दोनों डी के बिल्कुल बीच में जो गैप है उसके सेंटर पे रखा है, वहाँ जो सोर्स है उससे एक पॉजिटिव आयन निकला, ठीक है, और उस वक्त हमने मान लिया डी वन जो है वो नेगेटिव पे है और डी टू जो है वो पॉजिटिव पे है। तो पॉजिटिव आयन किसकी तरफ जाएगा, क्योंकि डी वन नेगेटिव है तो पॉजिटिव डी वन की तरफ एक्सेलरेट होगा, क्योंकि वहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड है, ठीक है। अब ये जो डी है इसके अंदर, ये अंदर से, क्योंकि मैंने बताया था ये बेलनाकार है, बेलनाकार से इसके अंदर आयतन होगा, वो बिल्कुल निर्वात होगा, वहाँ वैक्यूम है और वहाँ पर हमने इलेक्ट्रिक फील्ड भी नहीं लगाई है, तो वहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है, यानी इलेक्ट्रिक फील्ड केवल जो दोनों डी है उन डी के बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड है, उनके अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है।
और उनके अंदर केवल क्या लग रहा है? मैग्नेटिक फ़ील्ड लग रहा है, सिर्फ़ मैग्नेटिक फ़ील्ड लग रहा है। तो जैसे ही वो D1 की तरफ़ गया D1 के अंदर घुसते ही उसका, उसके ऊपर लगने वाला इलेक्ट्रिक फ़ील्ड का फोर्स तो ज़ीरो हो गया, यानी F जो है वो ज़ीरो हो गया, यानी एक्सेलरेशन उसका ज़ीरो हो गया, यानी वेलोसिटी क्या हो गई? कांस्टेंट हो गई। कांस्टेंट वेलोसिटी से वो सीधा डी के अंदर घुस गया, ये डी था, इसके अंदर घुसते ही उसकी वेलोसिटी कांस्टेंट हो गई। और परपेंडिकुलर डायरेक्शन में, उस पर परपेंडिकुलर डायरेक्शन में क्या लग रहा है? मैग्नेटिक फ़ील्ड लग रहा है। तो डी के अंदर क्यू आवेश पर एम मास वाले आयन पर लगने वाला मैग्नेटिक फोर्स कितना होगा? क्यू वी क्रॉस भी होगा और जो उसकी वेलोसिटी है मैग्नेटिक फ़ील्ड उसके परपेंडिकुलर लगाते हैं हम तो उस पर फोर्स कितना लगेगा? क्यू वी भी लगा देगा। ठीक है? अब ये फोर्स करेगा क्या? ये फोर्स हमेशा वेलोसिटी v के परपेंडिकुलर होता है। जब v और b एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं तो मैग्नेटिक फ़ील्ड जो होता है वो पार्टिकल की वेलोसिटी को बढ़ाता या घटाता नहीं है, बल्कि उसको डिफ्लेक्ट कर देता है और उसको एक सर्कुलर मोशन देने की कोशिश करता है। तो इस कारण डी के अंदर आयन का जो पथ होगा वो वृत्ताकार होगा। तो आयन डी तो हमारा आधा ही है तो सपोज़ यहाँ से अगर मान लीजिए जैसे ही वो आयन गुजरा तो वो यहाँ से घूम जाएगा। इस तरह से घूम जाएगा, उसका पथ क्या होगा? वृत्ताकार होगा। अब इस वृत्ताकार पथ के लिए कभी भी सर्कुलर मोशन होता है तो उसके लिए रिक्वायर्ड क्या होता है? सेंट्रीपीटल फोर्स होता है। और सेंट्रीपीटल फोर्स यहाँ पर कौन सा होगा? क्यू वी बी तो M V square upon R किसके बराबर होगा? क्यू वी बी तो डी के अंदर जो आयन ट्रेस करेगा, पाथ को ट्रेस करेगा, उसकी रेडियस कितनी होगी? M V upon Q B होगी। उसकी रेडियस क्या होगी? M V upon Q B होगी। अब एक डी के अंदर उसका आयन आयन का जो वेलोसिटी है वी, वो कांस्टेंट रहेगा, लेकिन जैसे ही वो आधा चक्कर पूरा करने के बाद वापस दोनों के बीच के गैप में आएगा, तब उस पर फिर से क्या लगेगा? इलेक्ट्रिक फ़ील्ड लगेगा। और जिसके कारण से क्या होगा, वो फिर से त्वरित होगा। लेकिन जिस डी से वो निकला है, हम नहीं चाहते कि वापस वही डी उसको खींचे। तो जैसे ही वो बाहर निकले, उस टाइम पे टी बाई टू टाइम लग जाना चाहिए, ताकि अगर पॉजिटिव आयन इससे बाहर निकले तो ये वाला डी पॉजिटिव होना जाना चाहिए और ये वाला डी नेगेटिव होना चाहिए, ताकि इस वाले डी की तरफ़ वो अट्रैक्शन फील करे। तो ये विद्युत क्षेत्र आयन की गति से सिंक्रोनाइज होता है। सिंक्रोनाइजेशन मतलब क्या है? जितने समय में आयन डी का आधा चक्कर पूरा करता है, उतने समय बाद ही विद्युत क्षेत्र की दिशा बदल जाती है। यदि आयन को डी का आधा चक्र पूरा करने में लगा समय टी है तो ये टी किसके बराबर होना चाहिए? टी बाई टू और पाई बाई ओमेगा के बराबर होना चाहिए। ठीक है, टी आवर्तकाल है, ओमेगा उसकी कोणीय आवृत्ति है। अब हम जानते हैं टी बाई टू जो है वो टी के बराबर है और ये किसके बराबर है? Pi upon omega. Circular motion के लिए हम जानते हैं कि v is equals to कितना होता है? आर ओमेगा.
V is equal to R omega होता है तो आर कितना हो जाएगा यहाँ, सॉरी ओमेगा कितना हो जाएगा यहाँ पे we by are और ये ओमेगा की वैल्यू अपन रखेंगे यहाँ पे तो हमें टी की वैल्यू क्या मिल जाएगी? Pi R upon V R अभी अभी अपन ने निकाली थी M V upon Q B था तो आर की वैल्यू पुट कर देंगे आर की वैल्यू क्या पुट करेंगे? M V upon Q B और उसको सॉल्व करेंगे तो हमें मिल जाएगा pi M upon Q B अब हम जानते हैं ओमेगा is equal to कितना होता है? टू पाई बाई टी होता है। और हमें क्या मिला है? T upon two is equals to pi M upon Q B मिला है। तो यहाँ से टी की वैल्यू कितनी मिल जाएगी हमें? Two pi M upon Q B okay और हमें निकालना है ओमेगा, जो कि कितना होता है? टू पाई अपॉन टी तो ये टी की वैल्यू उठा के यहाँ रख देंगे तो ओमेगा अपन को मिल जाएगा क्यू बी अपॉन एम और फ्रीक्वेंसी निकालना है हमें तो फ्रीक्वेंसी होती है ओमेगा अपॉन टू पाई। तो यहाँ से ओमेगा की वैल्यू जो है वो यहाँ पुट कर देंगे और हमें मिल जाएगा F is equal to Q B upon two pi M. इसको बोलते हैं Cyclotron फ्रीक्वेंसी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। ठीक है? तो Cyclotron में सिंक्रोनस स्थिति में रेडियो फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर की आवृत्ति जो है वो समीकरण तीन के हिसाब से होनी चाहिए, तभी वो T by two is equal to pi by omega वाली शर्त पूरी होगी। अगर उसकी फ्रीक्वेंसी ये रखेंगे तो ये Cyclotron की आवश्यक शर्त कहलाती है। ओके, अब देखो D1 और D2 के बीच के अंतराल को अभी तक एक ही बार पार करवाया हमने। जब जब आयन उसको पार करता है तो उसका वेलोसिटी बढ़ती है। तो होता क्या है, देखो एक डी है यहाँ पर है, एक डी यहाँ पे है। जब वो पहले इधर गया तो यहाँ पर उसका सर्कुलर मोशन हुआ, लेकिन जब वो वापस आएगा तो वो तेज घूमेगा, तेज जाएगा, तेज जाएगा तो उसका अंदर ज्यादा वेलोसिटी होगी तो वो ज्यादा बड़ा सर्कल लगाएगा। फिर जब वो बीच में गैप में आएगा तो और तेज बढ़ेगा, और तेज बढ़ेगा तो उसका और ज्यादा बड़ा सर्कल होगा, फिर और तेज बढ़ेगा तो और बड़ा सर्कल होगा, तो उसका मोशन क्या हो जाएगा, स्पाइरल मोशन हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, इसका वेग बढ़ता है, और जब वेग बढ़ता है तो उसकी त्रिज्या भी बढ़ती है, क्योंकि आर का फॉर्मूला कितना था, M V upon Q B. तो जब जब उसकी वेलोसिटी बढ़ेगी तब तक उसके पाथ की रेडियस भी बढ़ेगी, तो आर बढ़ेगी तो लास्ट में क्या हो जाएगा, वो डी की परिधि पर पहुँच जाएगा, डी की पेरीफेरी पे पहुँच जाएगा। अब हम नहीं चाहते कि वो बढ़े, क्योंकि वो डी से टकरा जाएगा और उसकी सारी एनर्जी खत्म हो जाएगी। तो अब इसे डी से बाहर निकालना पड़ेगा। बाहर निकालने के लिए हम एक नेगेटिव वोल्टेज, क्योंकि पॉजिटिव आयन है हमारा, तो हम एक नेगेटिव वोल्टेज की एक प्लेट होगी जिसे डिफ्लेक्टिंग प्लेट बोलते हैं। इसे डिफ्लेक्टिंग प्लेट इसलिए कहते हैं क्योंकि ये जो धनायन का पाथ था उस पाथ से इसको डिफ्लेक्ट करके अपनी तरफ खींच लेती है। और Cyclotron से बाहर होने से पहले आयन के पथ की अधिकतम त्रिज्या अगर आर है और अधिकतम वेग v है, तो समीकरण दो से, समीकरण दो का मतलब है r is equals to M V upon Q B से अगर मैं v की वैल्यू निकालूं तो v कितना है यहाँ से Q B R upon M. तो v की जगह तो देखो v max आ गया और स्मॉल r की जगह कैपिटल R आ गया, तो इतनी वेलोसिटी लेके वो बाहर आएगा, इतनी वेलोसिटी लेके वो बाहर आएगा तो काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी, हाफ एम वी मैक्सिमम का स्क्वायर, और v का वैल्यू यहाँ से अपन को क्या मिल रहा है, Q B capital R upon M, वो Q B capital R upon M यहाँ रख देंगे।
और क्यूबी की वैल्यू अगर इक्वेशन तीन से हम रखें, इक्वेशन तीन से क्यूबी की वैल्यू रखें तो इक्वेशन तीन दिखा देती हूँ, इक्वेशन तीन से यहाँ से क्यूबी की वैल्यू ये देखो, यहाँ से क्यूबी की वैल्यू आ जाएगी टू पाई एम एफ, ये क्यूबी की वैल्यू रख देते हैं टू पाई एम एफ, तो यहाँ से क्यूबी की वैल्यू इसका स्क्वायर है तो टू पाई एम एफ इसका स्क्वायर are का स्क्वायर अपॉन एम और टू, तो सॉल्व करोगे तो सॉल्व करके इस फॉर्मूले पे पहुँच जाओगे, तो ये उसकी एनर्जी आ जाएगी, ठीक है। तो इससे पता चलता है कि उसकी जो ऊर्जा है वो किस पे डिपेंड कर रही है, एक तो जो डी पर हम फ्रीक्वेंसी लगा रहे हैं एफ उस पर डिपेंड कर रही है, ठीक है, और एक पार्टिकल पे एम पे डिपेंड कर रही है। कैपिटल आर तो कांस्टेंट है क्योंकि जो डी हमने लिया उसकी रेडियस कांस्टेंट रहेगी, टू पाई भी कांस्टेंट है, तो एफ और एम पे डिपेंड कर रहा है। इसका मतलब अगर एफ को मैं एक बार कांस्टेंट कर दूँ तो जो ई आ रहा है वो प्रोपोर्शनल टू किसके आ रहा है, एम, यानी उस धनायन के मास के प्रोपोर्शनल आ रहा है। तो इसका मतलब अगर ड्यूट्रॉन या फिर अल्फा कणों की ऊर्जा ली जाए तो और प्रोटॉन की ऊर्जा ली जाए तो प्रोटॉन की ऊर्जा मान लीजिए अगर ई है तो प्रोटॉन से प्राप्त की गई ऊर्जा से क्रमशः डबल होगी किसकी, ड्यूट्रॉन की, क्योंकि ड्यूट्रॉन के अंदर हमारे पास में वो हाइड्रोजन का ही आइसोटोप होता है तो डबल होता है उसका मास ड्यूट्रॉन का हाइड्रोजन से, और प्रोटॉन के अंदर हाइड्रोजन में एक ही प्रोटॉन होता है, ड्यूट्रॉन में उसका मास डबल होता है, तो अगर मास डबल होते ही एनर्जी डबल हो जाएगी। और अल्फा पार्टिकल क्या होता है, हीलियम का न्यूक्लियस होता है जिसमें दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन होते हैं, तो चार गुना मास हो गया, यानी फोर टाइम्स ही हो जाएगा, तो दो गुना एवं चार गुना होगी, ठीक है। आयन की अंतिम ऊर्जा जो है वो वोल्टेज पे डिपेंड नहीं कर रही है, ये भी हमने देख लिया है। अब ये देखो कि अगर डी के बीच में वोल्टता वी है तो D1 और D2 के बीच में गैस को एक बार पार करने में आयन ने कितनी एनर्जी ग्रहण की, क्यू वी, क्योंकि वोल्टेज कितना लगा वी और आयन का जो चार्ज था वो कितना था क्यू, तो उसकी ऊर्जा एक बार पार करने में क्यू, लेकिन वो घूम के उस गैप में वापस आता है, तो एक पूरे साइकिल के दौरान एक चक्कर को वो दो बार पार करता है, तो एक चक्कर में उसने कितनी ऊर्जा ग्रहण की, टू क्यू वी, तो अगर डी से निकलने से पहले उसने एन चक्कर लगाए तो उसकी ऊर्जा कितनी हो जाएगी, टू एन क्यू वी, ये हो जाएगा, ठीक है। तो total energy two N Q V हो जाएगा। Magnetic focusing in a cyclotron, magnetic focusing क्या होती है ये देखो, देखो Cyclotron का सिद्धांत तभी कम माना जाएगा जबकि आयन की जो स्पाइरल बॉन्डिंग, स्पाइरल ऑर्बिट है उसका, वो आ, उसके एनएस जो चुंबकीय ध्रुव है एनएस, उनके मीडियन प्लेन में स्थित हो तथा D1 D2 के मध्य अंतराल को बिल्कुल सही समय पर पार करे। यानी ना सिर्फ इलेक्ट्रिक फील्ड की फ्रीक्वेंसी मैटर कर रही है, हमारे पास मैग्नेटिक फील्ड का यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, क्योंकि डी के अंदर उसे बिल्कुल स्पेसिफिक वृत्ताकार कक्षा में घुमाना, नहीं तो वो दीवारों से टकराता रहेगा। अगर उसका सर्कल बिल्कुल वैसा नहीं बना जैसा हमें चाहिए तो उसका स्पाइरल जो है वो बिल्कुल ऐसा नहीं बनेगा, हो सकता है ऐसे टकरा जाए, फिर निकल जाए, फिर टकरा जाए, ऐसा भी बन सकता है। तो हमें मैग्नेटिक फील्ड पर भी ध्यान देना है। तो ऐसी मैग्नेटिक फील्ड जनरेट करने के लिए इनका जो शेप होता है वो स्पेसिफिक शेप होता है। तो आ, होता क्या है कि आ, ये यहाँ पर देख लो, डी पर जो हम वोल्टेज लगा रहे हैं उसके साथ सिंक्रोनिज्म हो, अगर सर्पिलाकार कक्षा मध्य तल में स्थित नहीं होती है तो मैंने अभी भी बताया था एक्सेलरेट होकर वो डी की दीवारों से टकराकर बेकार हो जाएँगे और बाहर आने वाली आयन पुंज में उनका कोई योगदान नहीं होगा। ये इफ़ेक्ट हमें डिजायरेबल नहीं है तो इसे कम करने के लिए उनके ध्रुवों की बनावट एन नॉर्थ पोल और साउथ पोल के बनावट इस तरह से ली जाती है कि जिन आयनों की कक्षा उनके मध्य तल में स्थित नहीं हो, वो भी चुंबकीय क्षेत्र के कारण मध्य में आ जाए, सेंटर में आ जाए। यानी जो पार्टिकल मीडियम मीडियम प्लेन में है, बीच वाले प्लेन में है, वो तो ठीक है, लेकिन जो उसके ऊपर या नीचे है, उन पर भी उस मीडियम प्लेन की तरफ़, जैसे हमने लीनियर एक्सेलेरेटर में किया था कि जो पार्टिकल है, वो अक्ष की तरफ़ आना चाहिए। इसमें भी अक्ष की जगह पूरा का पूरा एक प्लेन है, पूरा का पूरा बीच का तल है, उसकी तरफ़ आना चाहिए। इस क्रिया को मैग्नेटिक फोकसिंग कहते हैं। इसके लिए इन ध्रुवों की बनावट जो होती है, वो थोड़ी सी स्पेसिफिक होती है। वो ऐसी होती है कि Cyclotron के मध्य बिंदु से जैसे जैसे बाहर की ओर हम जाएँ, उसका मैग्नेट वर्टिकल कंपोनेंट जो है वो घटता जाता है और चुंबकीय बल रेखाओं के अंदर वक्रता आती जाती है, यानी कर्वेचर ही उनका ऐसा होता जाएगा कि वो पार्टिकल खुद जो है वो मीडियम प्लेन की तरफ़ आता जाएगा। तो वो मैं दिखा देती हूँ कैसा आता है। तो देखो, जो आयन मध्य तल में स्थित है उन पर तो केवल रेडियल फोर्स लगता है, लेकिन और वो अपने तल में बने रहते हैं। ये ऐसा होता है, देखो। तो ये ये प्लेन जो है मैं रेड लाइन बना रही हूँ, ये स्क्रीन के परपेंडिकुलर प्लेन है, यानी कि ये प्लेन ऐसे है, ऐसे बना हुआ है ये प्लेन, ठीक है, ये प्लेन ऐसे बना हुआ है। तो जो पार्टिकल इस प्लेन में है उन पे तो केवल रेडियल फोर्स लगेगा, लेकिन हमें पता है ना कि जो मैग्नेटिक फोर्स होता है, अगर उसका एरो इधर बन रहा है तो उसमें एक वर्टिकल कंपोनेंट होता है और एक हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होता है। अगर कोई हॉरिजॉन्टल प्लेन में है तब तो उस पर सिर्फ हॉरिजॉन्ट रेडियल फोर्स ही लगेगा, लेकिन अगर कोई इस तल के ऊपर पार्टिकल है या इस तल के नीचे पार्टिकल है, तो यहाँ पे पिक्चर में आप ध्यान से देखें तो तीन, तीन तरह के पार्टिकल बनाए हुए हैं यहाँ पे दोनों साइड में। एक तो ये वाला पार्टिकल बनाया हुआ है जिस पर केवल एरो लग रहा है इस डायरेक्शन में, यानी ये तो सेंटर की तरफ अपने आप ही आ रहा है, ये तो रेडियल फोर्स लग रहा है, लेकिन मैग्नेटिक फील्ड की जो लाइंस है वो इस तरह से कर्व हो जाती है, और वो कर्व क्यों हुई? क्योंकि शेप हमने ऐसा लिया। तो अगर यहाँ पे पार्टिकल लगेगा तो उस पे फोर्स सेंटर की तरफ लगेगा, और यहाँ पर वो पार्टिकल होगा तो उससे सेंटर की तरफ लगेगा। और जब पार्ट, क्योंकि हमने देखा है कि जब भी मैग्नेटिक फील्ड होती है वो हमेशा पार्टिकल को सर्कुलर मोशन देती है, सर्कुलर मोशन में पार्टिकल पर हमेशा जो फोर्स लगता है वो सेंटर की तरफ लगता है, मैग्नेटिक फील्ड हमेशा जो फोर्स लगाती है वो सर, सेंटर की तरफ लगाती है। तो जो बीच वाला पार्टिकल है वो तो उसी प्लेन में लगेगा, तो एक ही एरो बनेगा। इसके ऊपर जो पार्टिकल होगा उस पे इस डायरेक्शन में सेंटर की तरफ लगेगा, और सेंटर इसको अंत में कहाँ ले जाएगा? इस बीच वाले प्लेन के अंदर, जिस प्लेन में हम चाहते हैं वहाँ पर। और इसी तरह से नीचे वाला पार्टिकल है उस पे सेंटर की तरफ फोर्स लगाएगा। तो यहाँ पर ये जो चीज हो रही है this is called magnetic focusing. तो जो आयन मध्य तल के ऊपर या नीचे होता है उस पर रेडियल बल के अलावा एक वर्टिकल घटक भी लगने लगता है जो इसको मध्य तल की ओर ले जाता है। मध्य तल से आयन जितना दूर होता है उतना ही अधिक ये फोर्स लगता है और वो सारे के सारे मध्य तल की ओर आते हैं।
यहाँ पे एग्ज़ाम दिया हुआ है, जैसे कि Cyclotron में 20 एमईवी में चुंबकीय ध्रुवों पर चुंबकीय तीव्रता, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ये डेटा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस मैग्नेटिक फोकसिंग जो है वो आपको पता होनी चाहिए। अब इसकी इनएफिशिएंसी, इसकी लिमिटेशन क्या है, इसकी इनएफिशिएंसी क्या है? देखो एक्चुअल में क्या होता है कि Cyclotron से जो बाहर निकला है आयन, उसकी ऊर्जा का मान द्रव्यमान के वेग पर निर्भरता के कारण ज्यादा नहीं बढ़ाया जा सकता, एक लिमिट जितना ही बढ़ाया जा सकता है। हम जानते हैं आइंस्टीन की थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी है, उसमें हमने ये वाला फॉर्मूला पढ़ा है, m is equals to m naught upon root of one minus v square by c square. और आयन का जो कोणीय वेग हमने देखा था कि ओमेगा जो होता है वो कितना होता है, क्यू बी बाय एम होता है। एम का ये वाला वैल्यू अगर यहाँ पुट कर दिया जाए तो ओमेगा का फॉर्मूला ये आ रहा है। इसका मतलब अगर उसका वेग बढ़ेगा, अगर उसकी वेलोसिटी बढ़ रही है तो ओमेगा क्या हो रही है, घट रही है, क्योंकि माइनस का साइन है ना यहाँ पे, तो उसका जैसे जैसे वेग बढ़ेगा ओमेगा घटेगा। तो जैसे जैसे आयन का वेग बढ़ता है वैसे वैसे कोणीय वेग का मान घटता है। इसका मतलब, और अगर कोणीय वेग घटेगा तो उसको डी का जो आधा चक्कर लगा रहा था, यही तो कोणीय वेग होता है जिससे वो सर्कुलर मोशन करता है। अगर वेलोसिटी, लीनियर वेलोसिटी उसकी बढ़ेगी तो उसको जल्दी पार करके मान लो निकलना था तो ओमेगा कम हो गया, अब उसका ओमेगा कम हो जाएगा तो वो धीरे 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 पार करके सपोज यहाँ पहुँचा, और यहाँ पहुँचते इसकी पोलरिटी माइनस से पॉजिटिव हो गई, माइनस से पॉजिटिव हो गई तो कोई मतलब ही नहीं निकला, सिंक्रोनिज्म गड़बड़ा गया हमारा। हमें चाहिए था वो डी से बाहर निकल जाए, बट ओमेगा कम होने की वजह से वो धीरे धीरे सर्कुलर मोशन में जा रहा था और बाहर नहीं निकल पाया। तो आधा चक्कर लगाने के लिए आयन ज्यादा टाइम ले लेगा, जबकि इलेक्ट्रिक फील्ड की फ्रीक्वेंसी तो फिक्स थी, इसलिए वो गैप में ठीक समय पर नहीं पहुँच पाएगा, त्वरित नहीं हो पाएगा, आयन की ऊर्जा में ज्यादा वृद्धि इस कारण नहीं की जा सकती। तो ये इसकी एफिशिएंसी, इनएफिशिएंसी है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि आ, कितना, कौन से पार्टिकल को कितने एनर्जी से प्राप्त किया गया है। तो 10 एमईवी के प्रोटॉन मिले हैं, 20 एमईवी के ड्यूट्रॉन मिले हैं, 40 एमईवी के अल्फा कण अभी तक प्राप्त किए गए हैं जो पहला Cyclotron बना था उससे। तो that was all about cyclo cyclotron. मैं इंग्लिश में बता देती हूँ ये। तो ये है Cyclotron, उसका थोड़ा सा भी, आ, सबसे पहले इंट्रोडक्शन, उसके बाद डिस्क्रिप्शन ऑफ अपैरेटस, उसके बाद इसका ये थोड़ा सा इसको छोटा कर देती हूँ मैं, ये डायग्राम है, यहाँ पर लिखा नहीं है, ये आरएफ सोर्स लगता है यहाँ पे, है ना, पॉजिटिव और नेगेटिव। थ्योरी एंड वर्किंग, ये लॉरेंज फोर्स लग रहा था जो सेंट्रीपीटल फोर्स दे रहा था, उससे उसकी रेडियस आई। सिंक्रोनाइजेशन के लिए हमने उसका T by two pi by omega रखा, उससे हमें फ्रीक्वेंसी मिली, रिक्वायर्ड कंडीशन मिली, Cyclotron फ्रीक्वेंसी मिली हमें, वी मैक्सिमम की वैल्यू मिली, एनर्जी की मैक्सिमम वैल्यू मिली।
और एनर्जी के बाद में हमने मैग्नेटिक फोकसिंग देखी उसके अंदर। तो ये मैग्नेटिक फोकसिंग का पैरा है, पोज करके आप स्क्रीनशॉट लेके देख लीजिए। और ये हमने कैसे किया, एस और एन का अलग सा स्ट्रक्चर बता के। इनएफिशिएंसी के अंदर हमने देख लिया, मास पे वेलोसिटी की डिपेंडेंसी होने की वजह से ज़्यादा, बहुत ज़्यादा उसकी वेलोसिटी नहीं बढ़ाई जा सकती है। और अब तक जो Cyclotron बने हैं उससे ये ये एनर्जी के पार्टिकल्स हमें मिले हैं। That's it.